जी हाँ साथियों, यदि आप लोग डी फार्मा या polytechnic के स्टूडेंट हैं तो आप सभी छात्रों के लिए बड़ी खबर है, क्योंकि जब से आप लोगों का रिजल्ट जारी किया गया और उसके बाद में आपकी मार्कशीट लगातार स्टूडेंट इंतजार कर रहे थे और डिमांड भी कर रहे हैं आखिर हमारा मार्कशीट कब तक आएगा, क्योंकि जो लोग D pharma second year pass होने के बाद या एग्जाम देने के बाद हॉस्पिटल ट्रेनिंग कर रहे थे, लगभग उन छात्रों की, कुछ छात्रों की जो है हॉस्पिटल ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई है या कंप्लीट होने में हफ्ते 10 दिन या 15 दिन का समय बचा हुआ है। आखिर वो हॉस्पिटल ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो मार्कशीट नहीं आएगी तो वो अपना रजिस्ट्रेशन कैसे कराएंगे। इस प्रकार से आप लोग कन्फ्यूजन है कि आखिर आप लोग की मार्कशीट कब तक आ जाएगी आपके कॉलेज में, जिससे कि आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करा सकें। उसके साथ जैसे कि polytechnic के फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं वो भी इंतजार कर रहे हैं कि उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई है तो हम अपना जो है मार्कशीट कब तक आएगा और कहीं पर जैसे मार्कशीट आने पर वहाँ लगाना होता तो कैसे लगाएंगे, इस इसके संबंध में हम आपको संपूर्ण जानकारी बताएंगे। इसलिए आप लोग हमारे साथ अंत तक अवश्य बने रहिएगा ताकि जो भी अपडेट है आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए। और साथियों वीडियो को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले हम आपको एक नोटिफिकेशन दिखाते हैं जिसमें क्या बताया गया है आप लोग भी देख सकते हैं। जी हाँ साथियों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आपके सामने एक नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है, ये इसके संबंध में है जो कि आप लोग देख सकते हैं। दिनांक 12/10/2022 सेवा में माननीय प्राथमिक शिक्षा परिषद सचिव देख सकते हैं। यहाँ पर डिप्लोमा इन Pharmacy की मार्कशीट के संबंध में यहाँ लोग जो लोग polytechnic के स्टूडेंट हैं यहाँ पर लिख सकते हैं। एप्लीकेशन ये भेजा गया है कि वहाँ पर जो कि bteup की जो लखनऊ में वहाँ पर ऑफिस है वहाँ पर आप लोग भी भेज सकते हैं यदि आप लोग polytechnic के स्टूडेंट हैं। इस प्रकार से जैसे डिप्लोमा इन Pharmacy मार्कशीट के संबंध में आप लोग लिख सकते हैं। डिप्लोमा इन जो आपका कोर्स है polytechnic का जो ट्रेड है उसके मार्कशीट के संबंध में यदि आप लोग डी फार्मा के स्टूडेंट हैं आपका मार्कशीट नहीं आ रहा है तो आप लोग भी ऐसा लिख सकते हैं। महोदय जी उपरोक्त विषय के संबंध में निवेदन पूर्वक कहना है कि 20 सितंबर को bteup का वेबसाइट पर डिप्लोमा इन Pharmacy 2020 से 22 का रिजल्ट घोषित हो चुका था, यानी कि जो आपका रिजल्ट आया था इसके संबंध में अभी हमारे कॉलेज में मार्कशीट नहीं आई हुई है। लगभग जो है साथियों आप लोग देख सकते हैं 20 से 25 दिन हो गया आपका रिजल्ट आए, लेकिन अभी मार्कशीट के बारे में कोई भी कारण नहीं हो पा रहा है, जिसके कारण जो है साथियों यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होने में दिक्कत हो जाएगी। आप लोगों की ट्रेनिंग भी कंप्लीट होने वाली है, हो चुकी होगी। मार्कशीट यदि देर में आती है तो उसमें काफ़ी समस्या हो सकती है। और जिनका बाइक पेपर आ चुका था या रिवैल्यूएशन रीचेक का फॉर्म डाले हुए हैं, आखिर उनका रिजल्ट कब तक अपडेट होगा वो भी अभी तक कोई भी जानकारी नहीं है। बहुत से हमारे ऐसे साथी हैं जिनका रिजल्ट अपडेट होने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, वो फॉर्म रीचेक का या स्क्रूटनी का भरे हुए हैं, तो आखिर उनका कब तक वो जारी किया जाएगा इसके संबंध में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। यदि आप लोग भी चाहते हैं साथियों कि आपका रिजल्ट या मार्कशीट जो भी है जल्दी आए, तो आप लोग भी कुछ इस प्रकार से लेटर लिख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपका विश्वास से संजय कुमार, पता ग्राम जिला, ये आप लोग देख सकते हैं। इनका ये मोबाइल नंबर है, इनका एक कॉलेज का नाम और कोट भी है। आप लोग भी, आप लोग यदि चाहते हैं तो आप लोग कैसे लेटर लिखें तो आप लोग इनसे एक बार संपर्क भी कर सकते हैं। ये आपको सलाह भी देंगे, स्टूडेंट हैं और ये अपना मार्कशीट वगैरह के लिए एप्लीकेशन लिखे थे और हमें व्हाट्सअप किए थे कि थोड़ा अपडेट कर दीजिए और लोग भी इनके साथ हो जाएँ। यदि आप भी ऐसे सेकेंड ईयर फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप लोग भी ऐसे लेटर अपना जो है विचार विमर्श अपने जो है बोर्ड को दे सकते हैं, ताकि हो सकता है जल्द आ जाए मार्कशीट और आप लोग जो लोग हैं अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके आप लोग अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही अवश्य बताइएगा कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनाया जाए। जिस भी टॉपिक की आप लोग डिमांड करेंगे अगला वीडियो उसी टॉपिक पर बनाया जाएगा। आप लोगों ने अपना इतना बहुमूल्य समय दिया, अभी तक वीडियो को देखा, इसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।